पहले विश्व की जनसंख्या कम थी और सभी लोगों की आवश्यकता पूरी करने के लिए पर्याप्त मात्रा में शुद्ध जल उपलब्ध था, लेकिन अब विश्व की निरंतर बढ़ती जनसंख्या तथा बढ़ते हुए औद्योगिकीकरण की वजह से पानी की कमी महसूस की जा रही है। आज विज्ञान की बात में यूसर्क वैज्ञानिक डॉक्टर भवतोष शर्मा बताएँगे बढ़ती जनसंख्या से कैसे पानी की मांग बढ़ेगी और हम कैसे आने वाली चुनौती के लिए तैयार रहें।
मित्रों, हम सभी जानते हैं कि आज दुनिया की जो जनसंख्या है वो करीब करीब आठ बिलियन को पार कर चुकी है और इतनी बड़ी जनसंख्या के लिए शुद्ध पेयजल होना एक बहुत ही चिंता का विषय है, गंभीर विषय है। सभी के लिए शुद्ध पेयजल आज भी पूरी दुनिया में उपलब्ध नहीं है। इतनी बड़ी जनसंख्या को शुद्ध पेयजल कहाँ से मिलेगा? हम सभी जानते हैं कि हमारे पेयजल के जो स्रोत हैं वो या तो ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज हैं या फिर सरफेस वाटर रिसोर्सेज हैं। इन सभी रिसोर्सेज का उचित प्रबंधन, उनको दूषित नहीं होने देना, ये सब हमारा दायित्व है। तो आज हम बात करते हैं जल विषय को लेकर के। दुनिया की जो बड़ी जनसंख्या है उसका एक चौथाई भाग, करीब करीब दो बिलियन आबादी आज भी सेफ ड्रिंकिंग वाटर की उपलब्धता से वंचित है, उसको नहीं मिल रहा है। यानी दुनिया के हर चार में से एक व्यक्ति को सेफ ड्रिंकिंग वाटर नहीं मिल रहा है, शुद्ध पेयजल नहीं मिल रहा है। और डब्ल्यू एच ओ के अन्य आंकड़े यह बताते हैं कि वर्ष 2022 में दुनिया में 1.4 मिलियन यानी 1.4 मिलियन लोगों की जो मृत्यु है वो जल जनित बीमारियों की वजह से हुई। यूनाइटेड नेशन की वर्ष 2021 की एक रिपोर्ट यह हमें बताती है कि दुनिया में जितने भी लोगों के द्वारा जल का प्रयोग किया जाता है अपने अपने घरों में, तो जो वेस्ट निकलता है, जिसे हम डोमेस्टिक वेस्ट वाटर कहते हैं, उसका 44% यानी कि 44% जल सेफ मोड में ट्रीट नहीं हो पाता है और वो कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में हमारे सरफेस वाटर रिसोर्सेज या फिर ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज को कंटामिनेट करता है, पॉल्यूट करता है, प्रदूषित करता है और हम उस जल का सेवन करते हैं और जल जनित बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। मित्रों, दुनिया में एक और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको O E C D, organisation for economic cooperation and development नाम देते हैं। उसके अनुसार वर्ष 2050 तक दुनिया में जो पानी की डिमांड है वो करीब करीब 55% यानी 55% इंक्रीज हो जाएगी। आबादी भी बढ़ रही है, जल की डिमांड भी बढ़ रही है, तो सोचो मित्रों पानी कहाँ से आएगा। इस दिशा में प्रयास करते हुए यूनाइटेड नेशन ने कुछ सतत विकास लक्ष्यों का निर्धारण किया। एसडीजी यानी जिन्हें एसडीजी गोल्स नाम दिया गया, इस तरह के यूनाइटेड नेशन द्वारा 17 एसडीजी गोल्स को निर्धारित किया गया। इनमें से जो गोल नंबर 6 है यानी एसडीजी 6, वह है क्लीन वाटर एंड sanitation को लेकर के एम है। उसका लक्ष्य है कि सभी को शुद्ध जल मिले, स्वच्छ जल मिले और सभी स्वस्थ हों, हेल्थ हाइजीन हो और सभी आगे बढ़ें। तो इस दिशा में अगर इन सभी सेवनटीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को एकीकृत रूप में अगर हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि एक बहुत बड़ी आबादी जो कि गरीबी से जूझ रही है वो मुक्त हो जाएगी। हमारा पृथ्वी ग्रह जो कि पर्यावरण की दृष्टि बहुत ही बेहद संवेदनशील है, उसका संरक्षण होगा, पृथ्वी का संरक्षण होगा, पर्यावरण का संरक्षण होगा, मानव स्वास्थ्य की रक्षा हो सकेगी। अब हम आते हैं अपने देश भारत यानी इंडिया को लेकर बात करते हैं। मित्रों, आज भारत देश की आबादी भी करीब करीब पैंतीस, एक सौ पैंतीस करोड़ से ऊपर निकल चुकी है। इतनी बड़ी आबादी को शुद्ध पेयजल उपलब्ध होना एक बड़ी बात होगी। इस तरह हमारे देश की जो आबादी लगातार बढ़ रही है, वर्ष दो हज़ार वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में हमारे देश की जो जनसंख्या थी वो करीब करीब 36 करोड़ के आसपास थी और आज हम कहाँ से कहाँ पहुँच चुके हैं। उस समय यानी उन्नीस सौ इक्यावन में प्रति व्यक्ति जल की जो उपलब्धता थी यानी पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी थी वो करीब करीब पाँच हज़ार एक सौ सत्तर यानी five thousand one hundred seventy seven cubic metre per year थी। और आज की अगर हम बात करें तो यह करीब करीब पंद्रह सौ क्यूबिक मीटर पर ईयर पहुंच चुकी है। यानी कि देश की आबादी लगातार बढ़ रही है और पर कैपिटा अवेलेबिलिटी लगातार घट रही है। यानी प्रति व्यक्ति जो जल की उपलब्धता है वह कम होती जा रही है और हम संख्या में बढ़ते जा रहे हैं। संख्या में बढ़ने का मतलब है कि जल की डिमांड बढ़ती जा रही है। कृषि के क्षेत्र की बात करें, उद्योगों की बात करें या अन्य सेक्टर्स की बात करें, हर जगह जल की डिमांड बढ़ी है। तो दोस्तों, इस तरह से हमारे जो जल की डिमांड बढ़ती जा रही है उसको पूर्ति करने के लिए, उसको पूरा करने के लिए, उसकी सप्लाई करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस पर विचार करने की आवश्यकता है। अगर आपको हमारी बात अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को आगे बढ़ाइए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे विज्ञान की बात चैनल में हम पुनः दोबारा से आपसे मिलेंगे, जिसमें हम जल को लेकर के अन्य मुद्दों पर चर्चा करेंगे। नमस्कार।